आज इस वीडियो में आपको बताएंगे कि वाल पैनल कैसे लगाते हैं और इसको लगवाने का खरचा कितना आता है वाल पैनल लगाने से पहले हमको चारो साइट पहले दिवाल के सबसे पहले बिडिंग लगाना होता है जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं हमने दिवाल के चारो साइट बिडिंग लगा दिया है और बिडिंग में हमको इस कीली का यूज करना होता है जो कि हम आपको इस वीडियो में दिखा रहे हैं और बीडिंग और पैनल दोनों चीजों को हम इसी कीली से ही दिवाल पर जाम करते हैं बीडिंग लगाने के बाद अब हमको दिवाल पर पैनल लगाना है और जो हमने बीडिंग लगाया है उसके अंदर जो गुरूप होता है उस गुरूप के अंदर हमको पैनल को डाल देना है जैसे कि आप देख रहे हैं को बीडिंग के अंदर जो गुरूप है उसके अंदर हम उसके बाद आपको दूसरे पैनल को भी लाना है, सेम इसी तरीके से बीडेंग के अंदर डाल देना है, और हमारे पैनल में जो गुरूप होता है, उस गुरूप में आपको पैनल को डाल देना है, जैसे कि आप देख रहे हैं, अभी हमारा दूसरा पैनल भी लग शुका है, और आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का फिनीसिंग आता है और लगाने के बाद आपको सेम उसी तरीके से इस पैनल को भी जाम कर लेना है दिवाल पर जाम कर बाद है और लगाने के बाद है peace तेजर दो कि दो दो भाई एंट झाल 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 कि और अभी दिवाल के आखरी तक पहुच चुके हैं पूरा वीडियो इसलिए नहीं बनाया क्योंकि अगर पूरा वीडियो पनाया होता तो वीडियो काफ़ी ज्यादा लंबा हो जाता इसलिए हमने वीडियो में बीच के सिंग को कट कर दिया है और सारे में चीजों को हमने आपको बता दिया है कि कैसे आपको पैनल को लगाना है दिवाल पर और हमने दिवाल पर पूरे पैनल को लगा दिया है और चलिए आपको दिखाते हैं कि इसका लुक कैसा है यह पैनल हमारा मार्वल फिनीसिंग में है और अभी आपको इसका प्राइज भी बताएंगे और लुक आप देख सकते हैं इसका कितना बहतरीन आ रहा है और यहां पे हमने जो है बीच में एक बिंडो है उसके लिए सीट को कट कर दिया है और बीच में हमने एक बोड भी दिय यहां प्रीज में हमने बीडिंग कितने यह लगा यह यहीं पे लगवा तो आपका जो है 45 फिट लगेगा चलिए इस वीडियो को यहीं खतम कर देते हैं नेस्ट वीडियो में आपको कुछ और नहीं जानकारी देंगे उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल नोटिफिकेशन को आपको कर लीजिए